साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग पाकिस्तान के प्रधानमंत्री imrankhan के संबंध में चर्चा करेंगे। चूँकि अभी हाल ही में अर्थात 3 अप्रैल 2022 के दिन जो है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जो कैबिनेट सेक्रेटरीट है उसकी कैबिनेट डिवीज़न ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसके अनुसार imrankhan को पाकिस्तानी प्रधानमंत्री के रूप में डी नोटिफाइड किया गया है। तो पाकिस्तानी कैबिनेट डिवीज़न के आदेश के मुताबिक imrankhan को पाकिस्तान के प्रधानमंत्री पद से डी नोटिफाइड कर दिया गया है। पाकिस्तानी संविधान के अनुच्छेद 224 224 के मुताबिक देश में नए कार्यवाहक प्रधानमंत्री को नियुक्त किए जाने तक imrankhan 15 दिनों के लिए पीएम बने रह सकते हैं। मतलब इस बीच नया प्रधानमंत्री चुन लिया जाएगा और नया चुनाव भी कराया जाएगा। बकौल रिपोर्ट्स, कार्यवाहक प्रधानमंत्री की नियुक्ति कैसे होगी यह स्पष्ट अभी नहीं है, क्योंकि अभी लगातार ये खबरें थीं कि imrankhan सरकार के खिलाफ वहां पर जो है अविश्वास प्रस्ताव लाने का की बातें चल रही थी। और इस प्रकार से जो ये घटनाक्रम हुआ है, इससे आप देखेंगे तो पाकिस्तान में एक प्रकार से फिर से एक राजनीतिक अनिश्चितता का माहौल उत्पन्न हुआ है। और अभी तक का ऐसा रिकॉर्ड रहा है पाकिस्तान में कि कोई भी सरकार, कोई भी जो सरकार रही है वो 5 साल का अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाई है और imrankhan भी उसके अपवाद नहीं है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।